नमस्कार किसान साथियों, आज हम बात करेंगे black wheat यानी काले गेहूं की खेती के बारे में। किसान साथियों, इस गेहूं की खेती भी हमारे सुनहरे गेहूं की खेती की तरह की जाती है। काले गेहूं का बीज भी एक एकड़ में करीब 50 किलो तक लगता है। किसान साथियों, अब हम बात करेंगे तापमान की। किसान साथियों, इसकी बुआई को ठंड में अक्टूबर नवंबर के महीनों में की जाती है। इस खेती के लिए 19 से 25 डिग्री तापमान उचित रहता है। किसान साथियों, अब हम बात करेंगे मिट्टी की। किसान साथियों, काले गेहूं की खेती के लिए दोमट भूमि सबसे अच्छी मानी जाती है। इसके अलावा इसकी खेती बलुई दोमट, भारी दोमट, मटियार तथा मार एवं कावा भूमि में की जा सकती है। यदि किसान के पास सिंचाई के पर्याप्त साधन है तो इसकी खेती सभी प्रकार की मिट्टी में की जा सकती है। किसान साथियों, अब हम बात करेंगे भूमि का पीएच मान की। किसान साथियों, काले गेहूं की अच्छी उपज पाने के लिए मिट्टी का पीएच मान सात से आठ के मध्य होना चाहिए। किसान साथियों, अब हम बात करेंगे सिंचाई की। किसान साथियों, गेहूं की फसल के उत्पादन काल में पाँच से छह सिंचाई की आवश्यकता होती है। ख्याल रहे, चौथी सिंचाई गेहूं की बालियां निकलते समय करनी चाहिए। पांचवी सिंचाई गेहूं की दूधिया अवस्था में करनी चाहिए। इसके बाद अंतिम सिंचाई गेहूं का दाना पकते समय करनी चाहिए। किसान साथियों, अब हम बात करेंगे बीमारी की। किसान साथियों, अगर आपकी फसल में किसी भी तरह का रोग दिखाई दे तो आप अपने सरकारी कृषि विज्ञान केंद्र से आपकी फसल से जुड़े रोगों से बचाव के लिए जानकारी लें। किसान साथियों, और अधिक जानकारी और नई फसलों के बारे में जानने के लिए आप हमारी वेबसाइट www.kisandapp.com पर विजिट करें।